Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और अभी टाइम हो रहा है पौने बारह बज चुके हैं। सुबह से लगे लगे सारा काम मेरा हो चुका है और अभी बर्तन <laughs> वगैरह ना फैले हुए हैं, कुछ मैंने रख भी दिए हैं उठाकर और कुछ जो है अभी मतलब सूखने के लिए रखे हुए हैं। तो ये सारा काम भी ख़त्म करना है और अभी मेरे लिए खाना बनाने के लिए रह गया, रोटी सेकने के लिए। तो तवा रख भी दिया है मैंने और सब्ज़ी वगैरह सब कुछ बन चुकी है, क्योंकि सुबह से जो कपड़े वगैरह धुलते हैं ना उसमें बहुत टाइम चला जाता है। और आजकल ना इस बार मैंने अभी कुछ भी नहीं बनाया, जैसे कि चिप्स पापड़ जो होते हैं वो कुछ भी नहीं बनाया, जबकि मैं काफ़ी सारी चीज़ें बनाती हूँ, आप लोगों से शेयर भी कर चुकी हूँ। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी चिप्स पापड़ और सच में जो मैदा वाले पापड़ हैं ना वो तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, आप लोग एक बार देख लीजिए अगर वीडियो, पुराने वीडियो मेरे पड़े हुए हैं। तो इस बार नहीं बनाया मैंने कुछ भी ऐसा, पता नहीं क्यों इतना मन ही नहीं हो रहा <laughs> बनाने का। कुछ भी बनाऊंगी तो अब बाद में बना लूँगी आराम से, लेकिन अभी जो है फ़िलहाल मैं आप लोगों को एक रेसिपी तो मैं ज़रूर दूँगी, तो उस पूरे वीडियो में बने रहिएगा। रेसिपी आपको आज की मिल जाएगी कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। और वैसे तो मेरा टाइटल थंबनेल देख के आप लोग समझ ही जाते हो, और मैं कोई सस्पेंस नहीं रखती वीडियो में वैसे भी, तो जो मुझे मतलब वो दिखाना होता है मैं ऊपर ही लगा देती हूँ। तो आप लोग अगर देख जैसे कि देखना चाहते हो तो देख सकते हो, और अगर आप बना भी लेते हो ना तो भी मेरी वीडियो देख लिया करो, फुल वॉच कर लिया करो, क्योंकि जो है मेरे चैनल का वो बिल्कुल बहुत ज़्यादा डाउन में चला गया है, तो इसलिए थोड़ा सा पूरा पूरा वीडियो देखिएगा और पूरे ब्लॉग में बने रहिएगा। तो बाकी अब मैं खाना बना लेती हूँ, सब्जी बनी चुकी है मेरी। सूखे वाले जो आलू टमाटर होते हैं ना वो बनाया मैंने, सूखी सब्जी बहुत पसंद करते हैं सब लोग, तो वो बनाया मैंने। और बाकी फिर मुझे ये काम ख़त्म करके साफ़ सफाई करके और फिर मुझे दूसरे काम पे लगना है।
तो काम वाम ख़त्म करने के बाद में खाना वाना बन चुका है और उसके बाद में लग चुकी हूँ मैं। ये एक कटोरी के करीब मैंने लिया है आटा और इसके अच्छे से भून लूँगी इसको, जो ब्राउन हो जाएगा ना तब तक इसको भूनूँगी और उसके बाद मैं इसको अलग निकाल लूँगी। और ये लिया है मैंने मावा, तो यहाँ पे डेढ़ किलो मावा है मेरा। और इसको क्योंकि आ, आज ना मार्केट से मंगाया है तो ये थोड़ा गीला गीला सा होता है ना, हलवाई से मंगाया हुआ है, तो मैंने कहा इसको भून लेते हैं पहले, क्योंकि भून के ना ठंडा भी हो जाएगा थोड़ी देर के लिए। तो इसको भूनूंगी, काफ़ी सारा जो है गीला हो जाता है ये जब हम भूनते हैं ना। और जो घर का मावा बनाते हैं ना उसको भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि उसको पहले ही हम अच्छे से भून लेते हैं। तो इसको भूनने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जैसे ही गर्म होता जाएगा ना ये और ज़्यादा पतला पतला सा होता जाएगा। देखो कैसा पतला हो चुका है। और ये मैंने काफ़ी देर के लिए भूना ये, बहुत अच्छे से भुना ये। उसके बाद में ये मतलब जैसे थोड़ा सा टाइट होने लगे ना तब इसको बंद करना है। और बाकी उसके बाद में मैं ये भुन चुका है और अब कर रही हूँ मैं इसकी तैयारी। तो इसमें लिया है मैंने इलायची पाउडर, दोनों मतलब इलायची पाउडर तो एक चम्मच के करीब खूब सारा लिया है मैंने। और लिया है यहाँ पे किशमिश। बाकी मैं कुछ भी ड्राई फ्रूट्स नहीं डालूंगी क्योंकि मेरे बच्चे यहाँ पर नहीं खाते हैं, कि क्योंकि शुरू से आदत पड़ी हुई है। और जो आटा भुना था ना मैंने वो भी डाल लिया है। और यहाँ पर मैंने दो किलो जो है बूरा छान के रख लिया है। और वैसे मैं दो किलो ही डालती हूँ क्योंकि मेरे घर में ना मीठा पसंद करते हैं। अगर आपके घर में कम पसंद करते हैं ना तो आप डेढ़ किलो में डेढ़ किलो ही बूरा डाल सकते हैं। तो आप ये सब देखकर तो समझ ही गए होंगे मैं क्या बना रही हूँ। <laughs> तो मैं बना रही हूँ gujiya, तो ये तैयारी कर रही हूँ मैं। और जो आप जो मैंने आटा डाला है ना उसकी जगह आप जो है सूजी डालते हैं। मैंने ज़्यादातर देखा है सब लोग सूजी डालते हैं, लेकिन मैं इसकी जगह जो है आटा डालती हूँ, जो कि इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है। आप नहीं बनाते हो तो एक बार इस इस तरीके से बना कर देखना। तो वो भी मैंने मिक्स करके रख दिया है। और ड्राई फ्रूट्स तो आप अपने हिसाब से उसमें ऐड कर सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एक किलो आटा लिया है, जैसे कि डेढ़ किलो मेरा खोबा है ना, वैसे डेढ़ किलो ही आटा लगता है, मतलब मैदा लगती है, लेकिन मैं बनाती हूँ बहुत ज़्यादा भर भर के। तो ये एक किलो में ही काम कर जाएगा, मतलब एक किलो मैदा में ही अच्छे से भर जाएगी, क्योंकि जब उसे भर के बनाते हैं ना तो फिर अच्छे से भर जाती है, मतलब एक किलो मैदा में बिल्कुल ठीक रहेगी। तो मैंने एक किलो मैदा में ढाई सौ ग्राम यहाँ पर रिफाइंड ऑयल डाला है और उसको अच्छे से आटे को लगा कर रख दिया है।
अभी किचन की साफ़ सफाई हो चुकी है, खाना बनाकर बिल्कुल। और देखो ये सब कर लिया है मैंने, काम वाम ख़त्म कर लिया। और यहाँ पर ये भी साफ़ कर दिया है। यहाँ पर अभी कुछ बिछाऊंगी, पेपर डालूंगी, तो जिस पर मुझे gujiya बनानी है वो मतलब पेपर डालूंगी। और अभी लेके चलती हूँ। ये भी मैंने घोल तैयार किया है अभी गुजियाओं में लगाने के लिए।
और बाकी सामान जो है कमरे में ले जा चुके हैं बच्चे, तो सब मिलकर जो है बना। तो अभी मैं लग चुकी हूँ बेलने के लिए, जो कि छोटी छोटी लोइयाँ बनाकर और इनको बेलूँगी और बच्चे जो है भरते जाएंगे तो आसानी से हो जाता है। और अभी मम्मी भी आने वाली हैं, तो इस वजह से मैंने कहा थोड़ी सी ना आप लोगों को दिखा देती हूँ मैं किस तरीके से भरती हूँ। तो जो सांचा लिया ना, मतलब प्लास्टिक वाले सांचे होते हैं वही हैं मेरे पास, तो उन्हीं से बहुत अच्छे से भर जाती है। तो अभी पहले मैं बेल कर रख लूँगी इनको और उसके बाद मैं इनको भर लूँगी, क्योंकि भरूँगी तो मैं नहीं, बच्चे भरेंगे। मतलब प्रिया को बहुत ज़्यादा भर भर के ना शौक़ है उसको, तो मैं बेलती जाऊँगी और प्रिया भरती जाएंगी, या फिर जैसे प्रांशु और वो भर देंगे। तो कुछ मतलब इनको सुलाना होता है तो ऐसे करके कर देंगे बच्चे। किचन में मैं मतलब एक दुपट्टा डाल के आ चुकी हूँ, तो उसमें ना इनको सुलाना होता है, ढकना होता है। तो इस तरीके से मैंने लोई ले ली, मतलब पूड़ी ले ली है, जो पूड़ी बना के रखी है ना वो ले ली है। थोड़ा सा इसमें दबा दोगे ना तो बहुत अच्छे से भर जाता है, मतलब खूब दो चम्मच के करीब भरता है। तो हमारी जो gujiya है ना भरी भरी रहती है बिल्कुल। और इससे क्या है, हमारी gujiya फूटती भी नहीं है, क्योंकि जितना इसमें गैस रहेगी ना उसी के हिसाब से ये फूट जाती हैं। और इस तरीके से भर भर के gujiya बनाएंगे ना तो वो फूटती भी नहीं है। देखो कितनी मतलब एकदम पकौड़ा सी, अगर इसे तोड़ के भी देखेंगे ना जब बाद में तो एकदम बिल्कुल खाली नहीं होती है ये। तो इस तरीके से थोड़ा सा इसको दबा लेते हैं और साइड में जो घोल तैयार किया ना मैंने मैदा वाला, उसको लगा लेते हैं, तो उससे जो है हमारी ये सेट हो जाती है बहुत अच्छे से, मतलब खुलती नहीं है। तो <laughs> देखो इस तरीके से मैं सारी गुजियाओं को बना लेंगे और फिर लगेंगे। अभी बच्चे साथ में लगेंगे, अभी मम्मी भी बैठेंगी, तो मम्मी कुछ ना कुछ या तो लोइयाँ तोड़ती जाती हैं, लेकिन शुरू में वही यही बोलेंगी आके <laughs> कि मैं बेलूँ मैं बेलूँ, तो थोड़ी बहुत मम्मी बेलेंगी जो जो मतलब उनका मन करेगा। और क्योंकि साथ में क्या है सब लोग बैठते हैं ना तो फिर मन भी लग जाता है, बैठ के आसानी से बन जाती हैं, तो बातें होती रहती हैं। मतलब मम्मी भी आ चुकी हैं, मम्मी ने मैंने बोला था ना, मैंने कहा वो ज़रूर बोलेंगी कि ला थोड़ी सी मैं बेल दूँ पहले। <laughs> तो फिर मम्मी बेलने लग गई, मैंने कहा चलो मैं करवा लेती हूँ, मैं भरवा लेती हूँ, पहले लोइयाँ तोड़ देती हूँ मैं। तो इस तरीके से जो है हमारी gujiya बनकर तैयार हो जाएंगी बहुत अच्छी से। और सब लोग जब, और गुजियाओं का काम ना ऐसा ही होता है कि मतलब सारे लोग मिलकर बनाते हैं ना तभी अच्छी लगती हैं। बाकी सारे देखो मठरियाँ अकेले बना लेती हूँ, सारी चीज़ें अकेले बना लेते हैं हम लोग, और प्रिया लग जाती हैं साथ में, तो दोनों मिल के बना लेते हैं। लेकिन जो gujiya वाला काम है ना <laughs> इनमें तीनों चारों लग जाते हैं तब जाके ये gujiya तैयार होती हैं। लेकिन जो बाद में अच्छी लगती है ना, मार्केट की बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है हमको। और घर वाली gujiya देखो मेरी बनकर तैयार हो चुकी हैं और अभी इनको प्रांशु जो है किचन में सुलाने जाएगा।
तो ये बच्चे इसी तरीके से सारा काम हो जाएगा, सब लगे हुए हैं अपने अपने काम पर। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा मतलब बहुत टाइम लगता है और ऐसा नहीं है, हमने एक घंटे के करीब आराम से ये बनाकर तैयार कर दी सारी gujiya. और देखो, क्योंकि हम लोग ना बहुत ज़्यादा भर के बनाते हैं तो उसका ना आटा भी बहुत कम लगता है, मतलब एक किलो आटे में देखो पूरी भर गई, बिल्कुल नहीं बची थी। मतलब मम्मी ने लास्ट में ना एक एक लड्डू, हम पांचों के लिए एक एक लड्डू बन गया था खाने के लिए, जो कि सब लोग मतलब उसको खाते हैं बाद में, तो वो सबके लिए एक एक लड्डू हो गया था। बाकी बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं बचा कुछ भी। और छोटी छोटी सी दो पूड़ियाँ बनाई थी मम्मी ने, क्योंकि लास्ट में जब ये पूड़ी ये बन जाती है ना, सिक जाती हैं, उसके बाद में लास्ट में जो है दो दो पूड़ियाँ उतरवाती हैं। तो देखिए gujiya मैंने सेक ली हैं और बिना फूटे हुए, एक आध तो फूटने वाली है इसमें। <laughs> देखो gujiya कितनी अच्छी लग रही है ना, एकदम फूली फूली। तो ऐसे ही gujiya अच्छी लगती हैं, मतलब कम भरी हुई ना मुझे नहीं पसंद आती। जैसे कभी-कभी कहीं देखी है मैंने, खाई भी है, तो वो मुझे पसंद नहीं आती क्योंकि
और हम कोई भी चीज़ घर पर बनाते हैं ना तो वो बहुत ही अच्छी बनती है और टेस्टी भी लगती है और काफ़ी सारी बन भी जाती है। तो यहाँ पर जो है मैं दोनों तरफ उलटते पलटते इनको ऐसे ही सेकूँगी जैसे हम मठरियों के सेकते हैं ना, बस ज़्यादा इसमें नहीं वो करना। बाकी मैं दोनों तरफ सेकती हूँ, जैसे कहीं कहीं बोलते हैं ना कि एक ही तरफ सेकती हैं, लेकिन नहीं, मैं पलटते पलट के ना दोनों तरफ ही सेकती हूँ। और मुझे ना थोड़े ब्राउन ब्राउन सा कलर होता है ना तभी अच्छी लगती हैं ये। ऐसा नहीं है कि इनको एक तरफ जैसे वाइट रखते हैं, मैंने पहले सुना हुआ था कि एक तरफ ही सेकते हैं, लेकिन ऐसे नहीं है, मैं तो दोनों तरफ ही सेकती हूँ। देखो थोड़ा कलर भी अच्छा सा आ जाए और तभी जाके ये अच्छी लगती है। तो देखो इतनी सारी सिक गई हैं, बाकी और भी मैं अभी सेक रही हूँ इनको।
gujiya बन गई हैं, खाने वाले तैयार हैं, बनने वाले भी तैयार हैं, बना के हमने बना के
इसे भी दिखा दे, खाने वाले तैयार हो।
हाँ ये खाने वाले देखिए ये है भटूरा gujiya.
तैयार कर दिए, इनने खा लिए।
This is bhatura gujiya जिसका शेप कुछ इस प्रकार का।
आपको gujiya की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। Bye bye.